हमारी आज की कहानी है बहुत दिनों बाद। बहुत दिन बीत गए, स्कूल में कोई हलचल नहीं है। बच्चे मानो स्कूल का रास्ता भूल गए हों। हम पर तो धूल भी जम गई है। हाँ, बीते कुछ महीनों में हमें झाड़ा पोछा ज़रूर गया था, एक कुर्सी ने कहा। तभी दूसरी बड़ी कुर्सी बोली, पहले तो हम हर कार्यक्रम को सुनते थे और बीच-बीच में देख भी लेते थे। मुझे तो वह नाटक अभी तक याद है जिसमें बड़ी और छोटी कुर्सियों के ज़रिए बड़ों के बीच छोटों की बातों के महत्व को समझाया गया था। यह सुनकर छोटी कुर्सी चहक कर बोली, तभी तो मैं यहाँ हूँ और आप सभी मेरी बात को महत्व नहीं देते हैं। इसी के साथ मैं एक खुशखबरी दूँ, आप सभी सुनकर खुशी से नाचने लगेंगी। तो जल्दी बताओ, कैसी खबर सुनने को मिलेगी? बड़ी कुर्सी ने कहा, खबर यह है कि आने वाले सोमवार को स्कूल में वही चहल पहल होगी और बच्चों के स्वागत के लिए एक कार्यक्रम होगा। खबर पक्की है। छोटी कुर्सियों को साफ करते करते सुरेश अंकल अपने आप से ही बतिया रहे थे। बच्चे फिर स्कूल आएंगे, कुर्सियों पर बैठ जाएंगे, झूम झूम कर नाच नाच कर सबको गीत सुनाएंगे। सुरेश अंकल कुर्सियां भी साफ कर रहे थे और गुनगुना भी रहे थे। स्कूल दोबारा खुलने से उनका चेहरा भी खिला हुआ था। वह भी बच्चों का स्वागत करने के लिए तैयार थे। ये थी हमारी आज की कहानी।